Hello students, welcome to jet chemistry by kv. तो देखिए स्टूडेंट्स, फिर से हम आ गए हैं आपके लिए टेन क्वेश्चन लेके और वही प्रोसेस होगा। यहाँ पे जो टेन नंबर का क्वेश्चन है उसका आंसर जो करेक्ट स्टूडेंट देगा उसको हम देंगे एक सरप्राइज़ गिफ्ट, और वो सरप्राइज़ गिफ्ट आप लोग जानते हैं क्या होगा, नोट्स प्रोवाइड कराएँगे हम आपको। तो देखिए नोट्स प्रोवाइड कराने की प्रोसेस में यानी सरप्राइज़ गिफ्ट विनर के प्रोसेस में हमारे यहाँ पे हमें फोर सरप्राइज़ गिफ्ट विनर मिल चुके हैं। यानी जो कल के सरप्राइज़ गिफ्ट विनर थे वो थे महबूब अली। महबूब अली, अगर आप मेरी वॉइस सुन रहे हैं तो प्लीज़ हमें सोशल प्लेटफॉर्म पर किसी भी तरीके से कांटेक्ट कर लें या अपने जीमेल आईडी से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए जो पहले सरप्राइज़ गिफ्ट विनर थे वो थे हिमांशु फागेरिया, सेकंड थे प्रहलाद तिवारी और थर्ड थी मानवी और फोर्थ है हमारे महबूब अली। तो देखिए मानवी ने ही कांटेक्ट करा है, बाकी तीन लोगों ने कांटेक्ट नहीं करा है। So please I request you contact करिए और इसका फ़ायदा लीजिए। नोट्स आपको प्रोवाइड हो रहे हैं। देखिए आप लोग अगर चारों लोग या एक और सरप्राइज़ गिफ्ट विनर यानी पांच लोग मिल जाते हैं तो हम उन फाइव जो बच्चे हैं उन सबको एक साथ ही नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। तो देखिए मानवी ने ही कांटेक्ट करा है तो मानवी को आप लोग लेट कर रहे हैं। सो प्लीज़ आप किसी को लेट न करें, आप जल्दी से जल्दी हमें कांटेक्ट करें ताकि हम आप लोगों को फ़ायदा पहुंचा सकें। और अगर ऐसा कोई विद्यार्थी है जिसे रियल में सख्त ज़रूरत है नोट्स की, so please ten number question का आंसर राइट दीजिए। हम एक नहीं, हम पांच स्टूडेंट को भी नोट्स प्रोवाइड करवा सकते हैं, दस को भी नोट्स प्रोवाइड करवा सकते हैं। बट यहाँ पे आपको टेन नंबर क्वेश्चन का आंसर करेक्ट देना ही पड़ेगा ताकि हमें पता चल सके कि जो बच्चा है वो रियल में इंटेलिजेंट है या नहीं है, क्या रियल में उसको रिक्वायरमेंट है या नहीं है। सो प्लीज़ आप पढ़िएगा, अच्छे से मार्क्स लाइएगा और अच्छे से प्रिपरेशन करिएगा। Thank you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला question. The setting of plaster of Paris may be catalysed and retarded respectively by. तो आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा करेक्ट। सोचिए आप लोग क्या होगा आपका करेक्ट आंसर, तो होगा सोडियम क्लोराइड एंड बोरेक्स। क्या होगा? Sodium chloride and borax. फिर है second question, incorrect statement of beryllium is. तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? बेरिलियम से आप लोग अच्छे वाकिफ़ हैं, बेरिलियम को जानते हैं, उसकी प्रॉपर्टी जानते हैं। बेरिलियम कैसा होता है? बेरिलियम होता है एप्पल ग्रीन फ्लेम कलर का। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाता है क्योंकि हार्डेस्ट एस ब्लॉक मेटल नहीं है ये, लिस्ट रिएक्टिव भी नहीं है, वीकेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट भी नहीं है। तो इस वजह से आपका डी ऑप्शन यहाँ पे एकदम करेक्ट है।
फिर है अपना थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में है which of the following statement is not correct regarding the diagonal relationship between aluminium and beryllium. यानी ये विकर्ण संबंध की बात कर रहा है, डायगोनल रिलेशनशिप की बात कर रहा है। तो आप लोग जानते हैं इसका आंसर क्या होगा। डायगोनल रिलेशनशिप मतलब both can form complexes with same maximum coordination number, यानी यहाँ पे मैक्सिमम कोऑर्डिनेशन की वजह से यहाँ पे डायगोनल रिलेशनशिप की बात करी गई है। फोर्थ क्वेश्चन है, आपको दिया हुआ है A plus H two O, यानी ए के साथ जब एच टू की रिएक्शन होती है तो एन ए ओ एच का फॉर्मेशन होता है, फिर B plus H two O तो N A O H plus O two का फॉर्मेशन होता है। तो आपको बताना है यहाँ पे ए क्या है और बी क्या है। देखिए ऐसे क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में बहुत ही कम पूछे गए हैं, बट देखिए जैसे जैसे हम देखें कि स्टडी का जो लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है, यानी लेवल के बढ़ने के अकॉर्डिंग हमें अपनी तैयारी भी स्ट्रॉन्ग रखनी पड़ेगी, क्योंकि हम उस अकॉर्डिंग नहीं रह सकते कि आज तक इतने इजी क्वेश्चन पूछे जाते थे तो क्या हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता। देखिए ऐसा नहीं है, आपका एग्ज़ाम भी आजकल लेवल का एग्ज़ाम होने लग गया है, chemistry के लेवल के क्वेश्चन आने लग गए हैं, तो आपको भी तैयारी उसके अकॉर्डिंग ही करनी पड़ेगी। आपको chemistry को एक इजी सब्जेक्ट मान के उसे मन से पढ़ना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे सेलेक्ट हो पाओगे। तो फोर्थ का जो आंसर होगा वो होगा ए तो होता है आपका एन ए टू ओ और बी होता है N A two O two, यानी आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। आप लोग जानते हैं जब N A two O H two O के साथ रिएक्शन करता है तो एन ए ओ एच बनता है, और आप लोग ये भी जानते हैं जब N A two O two H two O के साथ रिएक्शन करता है तो एन ए ओ एच बनता है। तो यहाँ पे आपका फोर्थ में बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो गया। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth question, which of the following is not a product when rubidium oxide, rubidium dioxide यानी R B O two reacts with H two O, यानी आपको बताना है कि कौन सा प्रोडक्ट नहीं बनेगा जब रूबिडियम डाइऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्शन करता है। तो आप लोग जानते हैं कभी भी R B two O two नहीं बनता है, आर बी ओ एच बन सकता है, एच टू ओ टू बन सकता है, ओ टू बन सकता है, बट डी ऑप्शन या R B two O two नहीं बनेगा, यानी आपका यहाँ पे डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाता है। फिर हम चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ जो है in which of the following elements the element that release H two gas on reaction with N A O H, यानी आपको बताना है कि कौन सा वो एलिमेंट है जो क्या करेगा, एच टू गैस को रिमूव करेगा रिएक्शन पर एन ए ओ एच के साथ। तो देखिए हम ऑप्शंस देख लेते हैं सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन के। आप लोग देख सकते हैं पहला ऑप्शन है बेरिलियम मैग्नीशियम, दूसरा है कैल्शियम एल्यूमिनियम, तीसरा है जिंक एंड टिन और चौथा है मैग्नीशियम एंड कैल्शियम।
तो देखिए आप लोग यहाँ पे जानते हैं कि जिंक एंड टिन है वो क्या होगा, इसका आंसर होगा। फिर है यहाँ पे सेवन्थ क्वेश्चन, सेवन्थ क्वेश्चन है beryllium and aluminium resemble in, तो आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए both become passive on reaction with H N O three due to formation of oxide layer. Second है their chloride are Lewis acid. Third है hydroxides are soluble in alkali as well as in acid. देखिए बेरिलियम और एल्यूमिनियम के जो करेक्टर हैं वो क्या है, दोनों के ही करेक्टर होते हैं, इसका मतलब यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट है। फिर हम चलते हैं एट्थ क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन है which of the following hydride is covalent and polymeric. आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे पॉलीमरिक और कोवेलेंट हो सकता है। तो देखिए जो एट्थ में आप लोग जानते हैं कि जो बेरिलियम होता है वो हाइड्राइड फॉर्म में भी और जो मैग्नीशियम होता है वो भी हाइड्राइड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, यानी यहाँ पे आपका बी ऑप्शन एकदम करेक्ट होगा, B E H two and M G H two. फिर हम चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ क्वेश्चन है which of the following property of second A carbonate increases on moving down the group. तो आपको इसका आंसर बताना है। तो देखिए नाइन्थ का जो आपका आंसर है आप सब लोग जानते हैं थर्मल स्टेबिलिटी से रिलेटेड है, क्योंकि यहाँ पे हम जब सेकंड ए कार्बोनेट की बात करते हैं तो थर्मल स्टेबिलिटी यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो गया ऑप्शन सी नाइन में जो है थर्मल स्टेबिलिटी। अब देखिए आपका बहुत ही मज़ेदार बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आता है ten number question, ion which has maximum complex forming tendency. आपको बताना है लिथियम प्लस, बेरिलियम प्लस टू और बेरियम प्लस टू या सीजियम प्लस। इनमें से आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने की टेंडेंसी किसकी होती है, यानी कौन सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बनाता है ये आपको बताना है। और जो सबसे अच्छा या जो हमारे साथ कंटिन्यूसली जुड़ा हुआ है उस बच्चे को हम नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। बच्चे एक से ज़्यादा भी यहाँ पे इस गिफ्ट को ले सकते हैं। तो करते रहिएगा हमें सपोर्ट और बने रहिएगा हमारे साथ। Thank you.